नमस्कार हिंदुस्तान, स्वागत है आप सभी का आज के इस विशेष बुलेटिन में। आज हम चर्चा करेंगे Rahul Gandhi के ऊपर अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा द्वारा की गई टिप्पणी पर। कहा क्या है बराक ओबामा ने, आज इसका सटीक विश्लेषण करने की आवश्यकता है। क्यों विदेश के तमाम अखबारों में एक लाइन लिख जाने मात्र से इस देश के अंदर भारत रत्न पाने जैसा सेलिब्रेशन करने वाले कांग्रेसी नेताओं के पसीने तो छूट रहे होंगे, क्योंकि अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति ने इतना सनसनीखेज जो है बयान अपनी आत्मकथा के अंदर लिख डाला है। बराक ओबामा जिन्होंने 8 वर्षों तक अमेरिका की बागडोर संभाली, उन्होंने अपनी आत्मकथा अ प्रॉमिस्ड लैंड में कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi का जिक्र किया है, और जिक्र ऐसा कि जिसने भारत की राजनीति में एक भूचाल लाने का काम कर दिया है। टाइम मैगजीन के कवर पर मनमोहन सिंह की फोटो छप जाने पर इस देश के अंदर जो है दीपावली मनाने का सा और एक अंतरराष्ट्रीय अचीवमेंट बताकर उसको जो है मार्केट में बेचने का काम करने वाले कांग्रेसी नेता आज ओबामा की इस अभिव्यक्ति के पश्चात जो है मीडिया से बचते फिर रहे हैं। कहा क्या है ओबामा ने, यह सुनना, समझना और देश की जनता के बीच में आना बहुत जरूरी है। अपनी इस आत्मकथा के अंदर बराक ओबामा लिखते हैं कि Rahul Gandhi एक ऐसे छात्र हैं जिन्होंने कोर्स वर्क तो किया है और शिक्षक को प्रभावित करने के लिए उत्सुक भी रहे, लेकिन इस विषय में महारत हासिल करने के लिए उनके पास योग्यता नहीं है या जुनून की कमी है। अमेरिकी पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा ने Rahul Gandhi को नर्वस और कम गुणवत्ता वाला नेता भी बताया है। देश की जनता तो पहले से ही जानती थी, परंतु आज Rahul Gandhi के टैलेंट के ऊपर और उनके राजनीतिक समझबूझ के ऊपर अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति की मुहर भी लग चुकी है। पर आज देखना यह जरूरी है कि न्यूयॉर्क टाइम्स या टाइम्स मैगजीन के कवर पर अपने किसी नेताओं की फोटो मात्र छप जाने से देश के अंदर एक अलग ही सेलिब्रेट करने के माहौल में रहने वाले कांग्रेसी नेता बराक ओबामा के इस बयान के बाद क्या बोलेंगे। पर सुनने में यह भी आया है कि कांग्रेसी नेता सुबह से ही जो है ओबामा माफी मांगो करके ट्विटर के ऊपर ट्रेंड चला रहे हैं, जैसे कि इनको लगता है कि बराक ओबामा खुद भारत आएंगे और Rahul Gandhi के सामने जो है माफी मांगेंगे। तो आज देश के सामने एक ये बड़ा सवाल है कि जिस Rahul Gandhi को पूरा का पूरा कांग्रेसी गैंग एक तरह से देश का प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहता था और तमाम चुनाव हार जाने के बाद इस देश की जनता ने उनके नेतृत्व को स्वीकार करने से मना कर दिया और आज पूरे विश्व पटल पर अमेरिका का एक पूर्व राष्ट्रपति भी उनके नेतृत्व और नेतृत्व की क्षमता पर सवाल उठा रहा है। तो क्या Rahul Gandhi को उनके चरण चाटुकार उनको सही प्रकार की राजनीतिक दिशा और दशा बताने या समझाने का प्रयास करेंगे, या नाम के पीछे गांधी लगाकर घूम रहे Rahul Gandhi की जय जयकार कर वो फिर एक नई एरोगेंस और इग्नोरेंस की पॉलिटिक्स को ही इस देश में हवा देंगे?